Hello friends, welcome to career study. AFCAT online coaching series में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे AFCAT 2 2017 के exam Pattren और strategy की, कि किस तरह से आपने प्रिपेयर होना है AFCAT के एग्जाम के लिए। तो अगर हम नियर अबाउट बात करें, आपके पास टू मंथ्स हैं और टू मंथ्स में आप काफ़ी अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हो। यानी कि आपको अगर मेरिट में आना होता है, एक तो है कि आपने जस्ट रिटर्न क्लियर करना है, तब तो कट ऑफ आपकी नियर अबाउट 150 लगेगी, लेकिन 150 से आपको मतलब नहीं होना चाहिए, आपको मेरिट में आना है बाद में जब आपका एसएसबी क्लियर होगा तो आपको 170 प्लस स्कोर करना है। और अगर आप टू मंथ्स के लिए बिल्कुल अच्छे से प्रिपेयर करते हो तो आपको 200 प्लस स्कोर करने से कोई नहीं रोक सकता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें exam Pattren और strategy की, तो उससे पहले आपको हमारा जो हमने सिलेबस से रिलेटेड वीडियो अपलोड किया हुआ है, आप यहाँ पर ऊपर कार्ड्स में देख सकते हो, यहाँ पर आपको शो हो जाएगा AFCAT का जो हमने ऑफिशियल सिलेबस यहाँ पर डिस्कस किया है, तो आप उसको चेक कर सकते हो, वहाँ से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तभी आपको यह समझ में आएगा कि पैटर्न किस तरह से होगा और कहाँ पर आपने फोकस करना है। अब यहाँ पर अगर हम पैटर्न की बात करें, अगर आपने वो वीडियो देखा हुआ है तो आपको पहले से ही थोड़ा आइडिया है कि किस किस तरह के टॉपिक्स हमारे एग्जाम में आने वाले हैं। पैटर्न जो होता है वो आपको 100 क्वेश्चन होते हैं और 300 मार्क्स के होते हैं, यानी कि ईच क्वेश्चन है 3 मार्क्स का। लेकिन अगर आप रॉन्ग अटेम्प्ट करते हो तो आपकी 33% नेगेटिव मार्किंग है, यानी कि आपका रॉन्ग क्वेश्चन से 1 मार्क डिडक्ट कर लिया जाएगा। तो ये आपका सिंपल सा पैटर्न है कि 3 मार्क्स ईच क्वेश्चन है एंड 1 मार्क्स डिडक्ट होगा ईच रॉन्ग क्वेश्चन के। नेक्स्ट यहाँ पर सेक्शंस हैं 4, English, GK, math and reasoning. यहाँ से डिपेंड करता है कि क्वेश्चन किस तरह से आएंगे। तो काफी जगह आपने पढ़ा होगा या आपने सुना भी होगा कि 25 ईच आते हैं, कि 25 इंग्लिश से आएंगे, 25 जीके से, 25 मैथ से, 25 रीजनिंग से, लेकिन ऐसा नहीं होता है। यहाँ पर क्या होता है कि कॉम्बिनेशन होता है इंग्लिश एंड जीके, अगर हम दोनों को कंबाइन करें तो नियर अबाउट 50 क्वेश्चंस होते हैं इंग्लिश एंड जीके को मिलाकर, एंड मैथ एंड रीजनिंग के 50 होते हैं। इस तरह से कॉम्बिनेशन होता है। ऐसा नहीं है कि 25 25 होंगे, 50-50 होंगे, ये तो है। इंग्लिश और जीके को मिलाकर 50 बनेगा, मैथ एंड रीजनिंग को मिलाकर नेक्स्ट 50 बनेगा। अब इंग्लिश और जीके में क्या हो सकता है, हो सकता है वो 30 क्वेश्चन इंग्लिश के डालें, 20 क्वेश्चन जीके के डालें, 20 क्वेश्चन इंग्लिश के डालें या फिर 30 क्वेश्चन जीके के डालें। और मैथ और रीजनिंग में तो फिक्स है, मैथ के 20 होंगे, रीजनिंग के 30 होंगे। नियर अबाउट की बात हो रही है, हो सकता है मैथ के 18 ही हो, लेकिन 20 प्लस जो है वो डालते नहीं है, ये मैथ के कम क्वेश्चन डालते हैं क्योंकि टाइम जो है लिमिटेड होता है, तो आपको उसी तरह से पेपर सेट किया होता है कि आप उसको सॉल्व कर सको। तो यहाँ पर मैथ के आप लेकर चलो कि आपके पास 20 क्वेश्चंस हैं और रीजनिंग के आपके पास 30 क्वेश्चंस हैं, इस तरह से आपने समझ लेना है। तो यहाँ से अब हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर टॉपिक किस तरह से तैयार करने हैं आपने। इंग्लिश में सबसे फर्स्ट जो है वो तो है कि आपका कॉम्प्रिहेंशन जो है, कॉम्प्रिहेंशन स्किल आपकी अच्छी होनी चाहिए। 3 से 4 क्वेश्चन आपको ईजिली मिल जाएंगे यहाँ से। नेक्स्ट है जीके।
सॉरी अभी इंग्लिश में जस्ट हमने कॉम्प्रिहेंशन को डिस्कस किया है तो कॉम्प्रिहेंशन के बाद अगर हम बात करें 25 से 30 क्वेश्चन जो कंप्लीट होने हैं वो किस तरह से आएंगे। इसमें अभी बाकी क्या आएगा आपका सिनोनिम एंटोनिम से हर साल फिक्स है कि क्वेश्चन आते ही आते हैं, सिनोनिम एंटोनिम के टू टू ईच क्वेश्चन तो आएंगे ही आएंगे। उसके बाद आपका सबसे इंपॉर्टेंट थिंग जो है वो है क्लॉज टेस्ट। क्लॉज टेस्ट के आपके पाँच से छः क्वेश्चन बनते हैं और सबसे ईजी पार्ट होता है वो अगर आपकी ग्रामर से थोड़ी सी भी कमांड अच्छी है आपकी। नेक्स्ट यहाँ पर idioms and phrases one one substitution इस तरह से कॉम्बिनेशन करके इन्होंने 25 से 30 क्वेश्चन बनाए होते हैं। नेक्स्ट अगर हम जीके की बात करें, अब जीके के यहाँ पर आपको पॉलिटिक पॉलिटी भी याद करनी है, हिस्ट्री भी याद करनी है, इकोनॉमिक्स भी याद करनी है, हर तरह का जो जीके है नॉर्मल जीके है वो आपको याद करनी है। लेकिन फोकस कहाँ पर करना है, करंट अफेयर पर, क्योंकि हर साल यही होता है करंट अफेयर। इन्होंने अगर जीके के मान लो ट्वेंटी क्वेश्चन बन रहे हैं, ठीक है, तो ट्वेंटी क्वेश्चंस में से कम से कम fifteen, ten to fifteen questions current affair के होते हैं, फाइव क्वेश्चन ही आपके जो सब्जेक्टिव जीके है वहां से होंगे आपके, तो बिल्कुल कम होते हैं सब्जेक्ट्स में से, आपके करंट अफेयर ज़्यादा होते हैं, तो उस तरह से आपको प्रिपेयर करना होता है। तो अभी हम लास्ट में बात करेंगे कि आपने प्रिपेयर किस तरह से करना है, कैसे आप क्लियर कर सकते हो, वो भी हम लास्ट में डिस्कस करेंगे। फिलहाल हम टू द पॉइंट टॉपिक्स देख लेते हैं कि किस तरह से आते हैं। मैथ की अगर हम बात करें तो ऑफिशियल सिलेबस में आपको बताया हुआ है कि सिर्फ वही टॉपिक्स जो है वही आपके एग्जाम में आएंगे, एक्स्ट्रा कोई नहीं आएगा। जैसे उन्होंने फ्रैक्शन का दिया होता है, आपको प्रॉफिट लॉस का दिया होता है और एवरेज का दिया होता है, रेशियो प्रोपोर्शन का दिया होता है, उसी तरह से सिर्फ सात आठ टॉपिक्स हैं जहां से क्वेश्चन बनते हैं, टाइम एंड वर्क वगैरह के। फिर उसके बाद रीजनिंग की अगर हम बात करें तो वर्बल नॉन वर्बल जो रीजनिंग है थर्टी क्वेश्चंस हैं। अगर आपका मैथ अच्छा है, जो जिस लेवल का मैथ इस एग्जाम में आता है, अगर आप वो क्लियर कर लेते हो बड़े अच्छे तरीके से, तो ऑटोमेटिक है कि आपकी रीजनिंग के 25 क्वेश्चन तो आसानी से हो ही जाएंगे, क्योंकि मैथ जिस लेवल का इसमें आता है उस हिसाब से अगर हम बात करें, अगर आपने उस हिसाब से तैयारी की हुई है तो रीजनिंग यानी कि आपकी माइंड एबिलिटी जो है वो खुद ही इंक्रीज हो जाती है इतनी कि आप इस तरह के क्वेश्चंस कर सको। तो रीजनिंग जो है वो मैथ के साथ चलती है, आप मैथ की प्रैक्टिस अच्छे से करो, रीजनिंग साथ में चलेगी। तो ये तो हंड्रेड क्वेश्चन हो गए। अब यहाँ से अगर हम बात करें कि ऑफिशियल सिलेबस में तो हमें ये दिया हुआ है, हमने उतना ही तैयारी करनी है, तो ऐसा नहीं है। इंग्लिश में आपका क्लॉज टेस्ट आएगा तो वो कहाँ से आएगा, उसमें आपको टेंस भी प्रिपेयर करने हैं, उसमें आपको नाउन्स, प्रोनाउंस, एडजेक्टिव सारा कुछ याद करना है, ताकि आपके वो टोटली ग्रामर पर डिपेंड है। आपकी जो स्किल्स हैं, ग्रामर स्किल्स हैं, वो बिल्कुल कंप्लीट होनी चाहिए, तभी आप इंग्लिश का सेक्शन कर सकते हो। जीके की अगर हम बात करें तो करंट अफेयर पर आपको ज़्यादा फोकस करना होता है। नेक्स्ट अगर हम मैथ की बात करें, मैथ अब आप सीधा सोचो कि हमने सीधा परसेंटेज से स्टार्ट करना है, तो ये नहीं होगा, आपको स्टार्टिंग नंबर सिस्टम से ही करनी पड़ेगी। मैथ जो स्टार्ट होता है बेसिक से ही स्टार्ट होगा, क्योंकि हो सकता है आप ट्वेल्थ तक आपका मैथ काफ़ी अच्छा हो, या आप ग्रेजुएशन टाइम में भी इस टाइम में, या आपने बीटेक की हुई है उस टाइम आपका मैथ काफ़ी अच्छा हो, लेकिन फिर भी जो बेसिक थिंग्स होती हैं वो एक बार क्लियर करनी ज़रूरी होती हैं ताकि आपकी जो स्पीड है वो इंक्रीज हो जाए। स्पीड आपकी ट्रिक से इंक्रीज नहीं होगी, स्पीड होगी आपकी बेसिक से इंक्रीज। आप कैलकुलेशन में कितना टाइम लगा रहे हो, ठीक है, उस तरह की छोटी छोटी चीज़ें यहाँ पर काउंट होती है, वहाँ से आप टाइम मेंटेन करते हो। साथ में हम वीडियोज़ अपलोड कर रहे हैं, हम हर टॉपिक पर यहाँ पर वीडियोज़ अपलोड करेंगे। इंग्लिश में हम कॉम्प्रिहेंशन, क्लोज टेस्ट से लेकर synonym, antonyms, one word substitution, idioms, phrases, सारा कुछ यहाँ पर जरूर अपलोड करेंगे। जीके के अगर हम करंट अफेयर की बात करें तो करंट अफेयर हम अभी थोड़ा डिले हो रहा है, लेकिन फिर भी हम पूरा यहाँ पर आपको अपलोड करके देंगे। मैथ के हमारे चल पड़ी है मैथ की सीरीज, लगभग सिक्स से सेवन लेक्चर्स हमने अपलोड कर दिए हुए हैं। और रीजनिंग अभी हमने स्टार्ट नहीं किया है, लेकिन रीजनिंग भी हमारा यहाँ पर कवर होगा कंप्लीट, तो वो हमने पूरी आपकी अच्छे से तैयारी करवानी है। और साथ में आपको कहीं ना कहीं से जो आपने प्रैक्टिस के लिए कोई बुक ली होगी या आपने क्वेश्चन पेपर सीरीज कोई ना कोई ली होगी, तो वहां से आपको प्रैक्टिस करनी होती है साथ में कि आपकी स्पीड कितनी इंक्रीज हो रही है। स्पीड यहाँ पर ज़्यादा मैटर करती है। और अगर हम जस्ट कट ऑफ की बात करें, 150 की कट ऑफ लगती है। अब अगर हम किसी भी स्टूडेंट की बात करें तो उसमें कोई ना कोई खासियत तो होती है, या तो उसकी इंग्लिश स्किल अच्छी होगी, ग्रामर अच्छा होगा उसमें, या उसमें मैथ अच्छा होगा। कुछ स्पेशल केसेस होते हैं कि सारा कुछ अच्छा ही होता है, लेकिन मैक्सिमम केसेस में क्या होता है, कॉम्बिनेशन होता है। इंग्लिश एंड जीके अच्छी होगी या मैथ एंड रीजनिंग अच्छी होगी, तो मैक्सिमम के साथ यही होता है। जिसका मैथ एंड रीजनिंग अच्छा है वो जीके पर इतना ध्यान देता ही नहीं है, तो जीके और इंग्लिश उसका थोड़ा सा वीक रह जाता है। या फिर जिसका जीके और इंग्लिश अच्छा है वो मैथ में थोड़ा वीक होता है। इसीलिए 150 की कट ऑफ जाती है, क्योंकि पूरे अगर हम ऑल इंडिया की बात करें तो आपको कॉम्बिनेशन इसी तरह से मिलेगा, टू टू सब्जेक्ट्स में कॉम्बिनेशन होता है। तो 150 लेना तो बिल्कुल ईजी है। आप कोई दो टॉपिक्स आप बिल्कुल अच्छे से क्लियर कर लो, बाकी से आप जस्ट फेयर स्टडी करो, थोड़ी थोड़ी स्टडी करते रहो, तो आपको 10 से 12 क्वेश्चन भी अगर 50 में से आते हैं। जैसे मान लो आपने मैथ और रीजनिंग की तैयारी की हुई है, इंग्लिश और जीके से आपको जस्ट 10 से 12 क्वेश्चंस क्लियर हुए हैं, क्लियर हो जाते हैं वहां पर, तो आपके बिल्कुल ईजिली बन जाती है कट ऑफ। तो लेकिन हमें यहाँ पर कट ऑफ से मतलब नहीं होता है। कट ऑफ क्लियर करके हम क्या करेंगे, बाद में एसएसबी होगा, फिर मेरिट में नहीं आया तो काफ़ी एक तरह से अच्छा फील नहीं होता है कि हाँ यहाँ तक पहुँचे फिर बाहर हो रहे हैं। तो हमें यहाँ से फोकस इस तरह से करना है कि 200 का स्कोर करना है, ताकि बाद में मेरिट में आने के लिए काफ़ी अच्छा रहे। और यहाँ पर हम वीडियो भी आपको इस तरह से अपलोड कर रहे हैं बिल्कुल पैटर्न के साथ, ताकि दूसरा जो टॉपिक होता है वो बिल्कुल लिंक्ड होता है पहले वाले टॉपिक से। तो आप अगर रेगुलर हैं हमारे साथ तो आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है यहाँ से। तो फिलहाल हमारा strategy यही है आपकी कि आप कॉम्बिनेशन में पढ़िए, मैथ रीजनिंग पढ़ रहे हैं तो, क्योंकि जब आप मैथ पढ़ोगे तो रीजनिंग इंक्रीज होगी। और करंट अफेयर पर थोड़ा फोकस रखिए, जैसे यहाँ पर आपको वीडियोस मिल रही है, आपने कोई आर्टिकल वगैरह पढ़ते हो आप डेली, न्यूज़पेपर लगवाया हुआ है आपने। एंड इंग्लिश की अगर हम बात करें तो आपने अगर इंग्लिश न्यूज़पेपर लगवाया हुआ है तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है।
अगर नहीं लगवाया तो आप आर्टिकल्स पढ़ते रहिए, कहीं ना कहीं से आपके इंग्लिश की कोई बुक देखिए, वहाँ से आप पढ़ते रहिए, खुद आपकी नॉलेज इंक्रीज होगी। और इंग्लिश का ग्रामर हम यहाँ पर आपके एग्जाम से पहले पूरा पूरा कंप्लीट करने वाले हैं। टेंसेस से स्टार्ट करेंगे हम और धीरे धीरे हम टोटल यहाँ पर सिलेबस कवर करेंगे। तो ये हमारा यहाँ पर जस्ट वीडियो था कि पैटर्न किस तरह से है और strategy क्या होनी चाहिए आपकी। तो नेक्स्ट टाइम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। यहाँ पर आपको टोटल वीडियोस अपलोड की जाएंगी। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही है। Thank you.